हेलो दोस्तों and welcome to Auto Gear India. तो आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ashok leyland 5525 AU truck के बारे में। ये six into four axle configuration के साथ आने वाला ट्रक है और इसके अंदर एक six into two axle configuration के भी साथ ट्रक आता है, तो उसके बारे में बात करेंगे। उसके लिए मैं अलग से आपके लिए डेडिकेटेड वीडियो ले आऊँगा। तो आज इस वीडियो के अंदर इस ट्रक की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में बात करने वाला है, इसकी प्राइस, इसकी स्पेसिफिकेशन और ओवरऑल फीचर्स। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अगर आपको हमारी तरह ट्रक पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को जरूर दबा देना। ये यू सीरीज़ का कैबिन है और जो यू सीरीज़ का कैबिन है वो वैल्यू फॉर मनी कैबिन होता है। इसके अंदर एक प्रीमियम कैबिन भी आता है, वो एन सीरीज़ का कैबिन आता है। सबसे पहले इसकी प्राइस से बात कर लेते हैं तो जो, जो इसकी एक्स शोरूम प्राइस है अराउंड वो thirty eight and half and thirty nine lakh के समथिंग है। एक बार आप नियर बाई डीलर से कंफर्म कर सकते हो कि प्राइस अप डाउन होती रहती है। तो सबसे पहले इसके फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। फ्रंट में आप आप देख सकते हैं नीचे मेटल बम्पर मिलता है और उसके ऊपर भी एक आपको बम्पर मिलेगा, वो भी मेटल का है। और इसके अंदर आपको ड्यूल हेलोजन हेडलाइट्स मिलेंगी विथ साइड टर्न इंडिकेटर्स मिलेंगे साइड में, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। दो लाइट्स मिल रही हैं कंपनी फिटेड। और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा स्पेस दिया गया है ताकि जो इसकी रेडिएटर है उस तक एयर अच्छे से पहुँच सके। और यहाँ पे आप फ्रंट देख सकते हैं, फ्रंट काफ़ी शानदार लगता है इस ट्रक का। ये ओवरऑल आप डिज़ाइन वगैरह देख सकते हैं। यहाँ पे लीलैंड की बैजिंग मिलती है और यहाँ पे ashok leyland लिखा हुआ है। एन सीरीज़ के कैबिन में थोड़ा थ्री डी में लिखा हुआ है, यहाँ पे सिंपल वे में लिखा हुआ है। और यहाँ पे वाइपर्स मिलते हैं आपको। और यहाँ पे जो मिरर्स वगैरह हैं उनकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। साइड व्यू मिरर्स या फिर ब्लाइंड स्पॉट मिरर वगैरह सारे मिरर्स काफ़ी शानदार और काफ़ी बड़े दिए गए हैं यहाँ पे। और एक बार आप साइड से इसका लुक देख सकते हैं, लुक वाइज काफ़ी शानदार लगता है ट्रक, बहुत ही तगड़ा लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का दिखता है यहाँ पे साइड में। और जो साइड में जो ट्रक का एरिया है वो भी काफ़ी अच्छा है। ये स्लीपिंग स्लीपर कैबिन के साथ आता है एक तो। और इसके अंदर आपको एक वाइट कलर ही मिलेगा, कंपनी सिर्फ एक वाइट कलर ही ऑफर करती है। बाकी जो व्हील आर्चेस वगैरह हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं इसके। और एक बार आप इसका ओवरऑल लुक देख सकते हैं। Three nine double zero M M इसका व्हील बेस है और six nine double zero M M इसकी लेंथ है। और ये टायर्स इसके देख सकते हैं, two ninety five ninety R twenty के टायर्स मिलते हैं यहाँ पे। और सेम टायर साइज़ आपको पीछे भी मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सेम टायर साइज़ मिलता है आपको पीछे भी इसके अंदर। और ऑप्शनल में आप इसके अंदर यूनिटाइज व्हील बेयरिंग ले सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर।
और स्पेयर व्हील लगा हुआ है इसका यहाँ पे। बाकी पचपन हज़ार किलो इसके अंदर आपको ग्रॉस व्हीकल वेट मिलता है। फ्रंट एक्सल का सात हज़ार किलो है और रियर एक्सल का इक्कीस हज़ार किलो ग्रॉस व्हीकल वेट है।
अब जब लोड की कैपेसिटी इतनी अच्छी है तो लोड भी तो तगड़ा मिलना चाहिए। इसके लिए आपको यहाँ वहाँ हज़ार फ़ोन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक vahak App ही काफ़ी है जहाँ पे आपको twenty four into seven load और लॉरी बुक करने का ऑप्शन मिल जाता है, वो भी पूरे इंडिया से। और बेस्ट बात पता है क्या है, इससे आपको कोई भी कमीशन नहीं लिया जाता, मतलब गाड़ी भर के लोड वो भी जीरो परसेंट कमीशन पर। और वहाँ के फ्री ऐप के थ्रू आप ऑल ओवर the India के ट्रांसपोर्टर हैं उनसे कनेक्ट हो सकते हैं, प्लस अपना जो ट्रांसपोर्ट बिजनेस है उसको इंक्रीज कर सकते हैं। आज 10 लाख से ज़्यादा गाड़ी मालिकों ने vahak App पे भरोसा दिखाया है, तो आप क्यों पीछे हैं? मैंने जो ऐप की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। अब आपकी गाड़ी नहीं रुकेगी।
ये देख सकते हैं यहाँ पे लाइक अगर ये कीचड़ वगैरह में चलता है तो इतना ज़्यादा गंदा नहीं होगा, मड वगैरह नहीं उड़ाएगा, क्योंकि काफ़ी शानदार इसके व्हील आर्चेज हैं प्लस मड फ्लैप्स हैं। और ये इसका बी एस सिक्स सिस्टम है। इसके अंदर आपको 48 लीटर का एड ब्लू टैंक मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 48 लीटर्स का एड ब्लू टैंक है, काफ़ी बड़ा एड ब्लू टैंक है और लाइक सफिशेंट है। जो फ्यूल टैंक मिलता है वो 375 लीटर का मिलता है, वो पीछे लगा हुआ है, मैं आपको दिखा दूंगा अभी। इसके अंदर आपको दो तरह के इंजन मिलता है, एक तो ए सीरीज इंजन मिलता है, एक S series. A series engine है वो फोर सिलेंडर इंजन है जो 250 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है और 900 न्यूटन मीटर टॉर्क मिलता है। उसके अंदर आपको 395 एम एम डाई की क्लच मिलती है। और जो एस सीरीज इंजन है वो सिक्स सिलेंडर इंजन है जो 250 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है और 900 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करता है। लेकिन इसके अंदर आपको 380 एम एम डाई की क्लच मिलती है जो कि क्लच बूस्टर के साथ आती है। और दोनों ही इंजन जो ashok leyland की आई जेन सिक्स टेक्नोलॉजी है उसको फॉलो करते हैं। गियर बॉक्स नाइन स्पीड मिलेगा आपको। फ्रंट में एक्सल मिलेगा four side beam reverse yellow type मिलता है। और ऑप्शनल में आप इसके अंदर यूनिटाइज व्हील बेरिंग ले सकते हैं, प्लस एंटी रोल बार्स हैं वो भी आप ऑप्शनल में ले सकते हैं। और जो फ्रंट में सस्पेंशन मिलता है मिलता है वो पैराबॉलिक लीफ स्प्रिंग मिलता है, लेकिन आप इसके अंदर semi elliptical multi leaf spring भी ऑप्ट कर सकते हैं। और लेडर टाइप फ्रेम मिलता है एच एस एस मटीरियल के साथ। फ्रेम काफ़ी बढ़िया है इसका, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्रक है एक्चुअली में। इसके अंदर आप रियर एक्सल की बात कर लेते हो। रियल में आपको fully floating single speed axle मिलता है और आप ऑप्शनल में यूनिटाइज व्हील बेरिंग भी ले सकते हैं रियल में। और रियर सस्पेंशन में आपको नॉन रिएक्टिव सस्पेंशन मिलता है। ऑप्शनल में आप बोगी सस्पेंशन या फिर हब रिडक्शन ले सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे ashok leyland आपको प्रोवाइड करती है चूज़ करने के। ये इसका टैंक देख सकते हैं, पॉलीमर टैंक मिलेगा इसके अंदर। रस्टिंग वस्टिंग का कोई इशू नहीं आने वाला है, काफ़ी लंबा चलने वाला है। और जो साइज़ है वो भी काफ़ी अच्छा है, 375 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। ये ड्यूल बैटरीज हैं, बैटरी कट ऑफ स्विच के साथ आती है और प्रॉपर कवर वगैरह लगा के देती है यहाँ पे ashok leyland.
Three two four seven M M की ट्रक की हाइट मिलती है। अब इसके कैबिन के अंदर चलते हैं। कैबिन में दिखा देता हूँ मैं आपको क्या क्या फीचर मिलते हैं। ऑप्शनल में सबसे पहले बता देता हूँ, आप एसी ले सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है। तो यहाँ से ओपन हो जाता है। डोर काफ़ी अच्छा ओपन होता है इसका। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्लास एरिया काफ़ी अच्छा है, तो क्लॉस्ट्रोफोबिक फील नहीं होगा ड्राइवर को। और बिल्कुल नीचे से इसके जो फुट स्टेप्स हैं तो चढ़ने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सीट भी काफ़ी कंफर्टेबल है इसकी, आप एडजस्ट कर सकते हैं। फोर वे एडजस्टेबल सीट मिलती है, आप इसको रिक्लाइन कर सकते हैं, प्लस आगे पीछे कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी पावर स्टीयरिंग मिलती है, ये ये कीज़ मिलती है, ये इसके लाइट्स के कंट्रोल्स मिलते हैं और यहाँ पे वाइपर्स के कंट्रोल मिलते हैं। और एक बार आप ओवरऑल इसका कैबिन देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का ओवरऑल कैबिन दिखता है। यहाँ पे स्पेस मिलता है आपको कुछ सामान वगैरह रखने का, पेपर्स वगैरह। बाकी स्लीपर एरिया देख सकते हैं आप, वो भी काफ़ी अच्छा है। प्लस एक को ड्राइवर भी ईजिली बैठ सकते हैं यहाँ पे, वो काफ़ी कंफर्टेबल सीट है। और ये इसके मल्टी कंट्रोल्स मिलते हैं, प्लस ये ब्लोअर का वेंट है और ब्लोअर का ऑप्शन, हैंड ब्रेक लीवर है, वहाँ पे चार्जिंग सॉकेट दिया गया है। और एरिया काफ़ी अच्छा है एक तो यहाँ इस ट्रक का, बहुत ही अच्छा एरिया मिलता है, लाइक केबिन खुला खुला केबिन है इसका। और यहाँ पे लाइट्स मिलती है और ये लॉकेबल मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। आप इसको लॉक कर सकते हैं अपना सामान रख के। और यहाँ पे एक कर्टेन लगा सकते हैं, तो उसके लिए भी आपको दिया हुआ है पूरा। इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर के अंदर आपको स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर और एक छोटा सा एमआईडी मिलता है, जिसके अंदर मल्टी जो रहती है डिस्प्ले, मल्टी इन्फॉर्मेशन दिखाता है, जैसे कितना ट्रक चला है, कितना फ्यूल है और सारी चीज़ें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।